टीम इंडिया के स्टार ओलराउंडर अक्षर पतेल का जन्म 20 जन्वरी 1994 को नडियात कुजरात में हुआ था अक्षर पतेल का पुरा नाम अक्षर राजेसबाई पतेल है अक्षर को पड़ाई से बहुत ज्यादा लगाव था इसलिए अक्षर पतेल ने कभी सपने में भी क्रिकेटर बनने का सोचा नहीं था वैसे आपको बतादू कि अक्षर पतेल मिकेनिकल एंजिनियर बनने का सपना देखते थे लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था जिसके चलते आज इस खिलाडी भारतिय टीम में एक अलग ही छाप छोड़ी है अक्षर पतेल के परिवार के बारे में जानकारी देते हुए आपको बता दू कि उनके परिवार में पिता जिनका नाम राजिस पतेल है और माता का नाम पृति बेन पतेल है इसके साथ ही एक भाई संसिस पतेल और बहन सिवांगी पतेल भी है अक्षर पतेल की अभिशादी नहीं हुई है लेकिन साल 2022 में अपने जन्मदिन के मौके पर इस खिलाडी ने अपनी मंगेतर मेहा से जगाई कर ली है अक्षर की मंगेतर एक आहार विशे सग्य और पोशन विशे सग्य पर काम करती है अक्षर पतेल ने 22 परवरी 2012 को विजय हजारे ट्रॉफी में महराष्ट के किलाप लिस्टे क्रिकेट में डेब्यू करने का मौका मिला था क्रिकेट में पहें जरीन परदर्शन करने के बाद एक बार फिल अक्षर को 2 नवंबर 2012 को रंजी ट्रॉफी में मत्य प्रदेश के किलाप प्रथम शनी क्रिकेट में खेलने के लिए सुना दया था अक्षन ने अपने 22 पदर्शन के चलते बांगलादेश के किलाब 15 जुन 2014 को वन डे क्रिकेट में डेब्यू किया था इसके बाद अक्षर पटेल को 17 जुलाई 2015 में जिम्बामबे के किलाब 220 आंधरास्ट के क्रिकेट में डेब्यू करने का मौका मिला इस मैच में अक्षर ने चार ओवर की गेंदबाजी में 17 रंद देकर अहम 12 विकेट अपने नाम किये थे इन दोनों में बेश्तरीन पदर्शन करने के बाद चैन करता ने 13 फरवरी 2021 को टेस्ट में डेब्यू करने का मौका दिया जिसमें अक्षर पटेल ने पहली फारी में दो विकेट और दूसरी फारी में पांच विकेट लेने में कामियाब रहे थे